Hey everyone, welcome back to my channel और मेरे चानल का नाम है वर्षा ब्यूटी के एर दुबय करती ही वाप सबच्चे होंगे दोस्तों आज मैं आप से शेर करने जा रही हूँ ऐसे कुछ यूसफुल टिप्स जिसके हल्प से आप अपने अंडरांस को घर बैटे ही क्लीन कर सकते हो और वो भी सिर्फ दो चीजों की हल्प से और कैसे आप अपने अंडरांस का कालापन दूर कर सकते हो वो भी सिर्फ दो चीजों की हल्प से जी हां आज में सिर्फ दो ही आपको स्टेप यहां पर बताऊंगी जिससे आप अपने अंडरांस को क्लीन कर सकते हो उनका कालाबंद दूर कर सकते हो और आज की वीडियो एक रिक्वेस्टीड वीडियो है मेरी बहुत ही प्यारी स्ट्क्राइवर है उन्होंने रिक्वेस्ट गी थी वीडियो की तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं और साथ ही sık अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएने तो स्वागद शप्वांगटבע को सबस्राइब कर लीजए मेरे बैली यू बैल विडियो प्रेस घर जाएगा अई आज मैं आपको दो प्र कई अन्टराम औराम्स को शेफ करने का ब्ताने जा रहे ही है। कि आप अपने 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 शेव करकर आपको दिखाने वाली हूँ, जी हाँ, इसकी बिल्कुल सेफ तरीका है, और इसकी हल्ब से आप अपने अंडराम्स को इसली शेव कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, तो चलिए देख लेते हैं, सिबसे पहले मैं यहाँ पर ले इसकी हल्ब से मैं अपने अंडराम्स को क्लीन करूंगी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि आपको थोड़ी से ग्रोथ नजर आ रहे होगी, मैंने एक हफते से अभी तक शेव नहीं किया है, तो इतनी ही होती है, तो यहाँ पर मैं इससे सबसे पहले क्लीन कर लूंगी, इस वाइबस की हल्द से, इसके बाद मैं यहाँ पर लगाने जा रही हूँ इक रिशनर, और इससे आपने वैसी ही ड्रेक्ट ली अप्लाई करना है, पानी वगारा के साथ अप्लाई नहीं करना है, और मैं इससे शेव कर लूंगी, तो यह देख सकते हों आप दोस्तों की सिर्फ कंडिशनर की हल्द से ही मैंने अपने बालों को शेव किया है, और काफी साफ हो गई है, लेकिन अभी मैं सेकंड स्टेप एक और करने जा रही हूँ, जो की बहुत ही इजी है, सिंबल सा स्टेप है, और इसलिए आपको अपने जारी हूँ, वह बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंबल सा एक तरीका है, मैं यहाँ यूज करने जारी हूँ, सैंसो डाइन टूथ पेस्ट, मैं यहाँ पर फ्रेश मिंट का फ्लेवर यूज कर सकते हो, और वैसे अगर आपको मिंट की बिल रही है, तो आप यह यूज इसे क्या होगा, कि अगर आपकी अंडराम्स में गई लेशे रहा हूँगे है, तो जैसे कि इसमें मिंट है, तो यापकी अंडराम्स में उस स्कीन को टंड़क पहुंचाएगा, और कोई भी नुकसान भी नहीं होने तेगा अपकी स्कीन को, और एक चीज़ का और ध्यान द ठीजर कर लिचे किन केका, तो ये थे देखिए मैंने इसे अप्लाई कर लिया है, और पांट से दस मिनट तक बस आपने इसे रखना है, और ऐसे पांच मिनट भी काफी होँगे, तो आप पांच मिनट भी रख सकते हों, अगर अपके पास जादा टाईम है तो आप दस तो बस अभी मैंसे कुछ दिर ऐसी रखोंगी और इसके बाद मैं इसे क्लिंग कर लूँगी तो यह देखिए यह ड्राई हो चुकी है और अब मैं इसे वाइप की हल्प से क्लिंग कर लेती हूँ करें छाहीं तो और यह पाने की हल्प से भी वाष कर सकते हूं फिंट्ऌिट की स्टेप के बाद मैं यहां पर लगाने जा रही हूं बोरु-ब्रजका मॉश्चराइजर आपक्शचराइजर लगाना बहुत जाला ज़रूरी है जब भी आप अपने अपने नाराम्स को शेप क कितने चीज़ तरीके से क्लीन कर सकते हो, देखिए, एक चीज़ और बताना चाहती हूँ दोस्तों यहाँ बर, अगर आपकी अंडराम्स की ग्रोध बहुत ज़्यादा है, तो आप सीजर के हल्प से, यानि की कैंचे के हल्प से, उन्हें थोड़ा सा ट्रिम कर लीजिए, उसके बाद आप कंडिशनर के हल्प से, अपने अंडराम्स को इस तरीके से शेप कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ बर कर रही हूँ, तो देखा दोस्तों, आपने कितना आसान है, अपने अंडराम्स को घर बेटे-बेटे ही, क्लीन करना, उनका कालापन कैसे, आप असानी से दूर कर सकते हो, सिर्फ दो सिंपल से इजी स्टेप से, वो भी बीना पैसे खर्च किये, बहुत जादा खर्चिक करने की जुरूद भी नहीं है, क्योंकि हर बर हाउस वाइफ के पास इतना टाइम नहीं होता है, कि वो पार्लनर में जाके वैक्स वेरा करवाए, और इतना पैसे हैं, क्योंकि हर एरिया में पार्लनर की प्राइस अलग-अलग होते हैं, तो आज मैंने बहुत ही एफोड़ेबल तरीके से आपको यह दो इस सिंपल से इजी स्टेप बताए हैं, जिनकी हेल्प से आपने अपने अंडराम्स को शेव भी कर सकते हो, और उनकी काले पन को भी दूर कर सकते हो, तो गाइस, आशा करते हूँ, आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, और हाँ, दोस्तों, इससे पहले भी मैंने अंडराम्स की टोपिक पर काफी वीडियो बनाई हुई है, तो मैं आपको आई बटन पर उनका लिंक दे दूँगी, आपको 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 झाल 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 झाल